Hello students, तो चलिए, फिर से एक नए कोश्चन के साथ, मैं फिर से हाजिर हो गया, तो आईए इस कोश्चन को अटेम्ट लेते हैं, but as per rule, पहले आप इससे अटेम्ट लेंगे, विडियो को रोक लेना, अटेम्ट लेना, और नहीं बनें तो फिर देख लेना, ठीक है, चलिए, तो in the circuit shown here what is the value of the unknown resistance R. Circuit दिखाया हुआ है सामने देख रहे हैं आप 10 O में 3 O में 3 O में R so that the total resistance of the circuit between P and Q P और Q के वीच में total resistance equal to R हो जाए अच्छा वे तो R equivalent भी R के बराबर है चलो कैसे solve करेंगे बाई solution सबसे पहली बात तो ये दोनों series में है तो series में equivalent कितना होगा product upon edition ठीक है भाई product upon edition जो आएगा वो इसके साथ parallel में है देख रहे हैं आप पहले तो series में तो add करते हैं रहे हैं add करते हैं simply तो 3 O में sorry बड़े बड़े सहरों में छोटी छोटी बाते हो जाती है ठीक है तो यहाँ पे ये है 10 O इसके साथ series में आ जाएगा ठीक है न तो आर एक्यूलेंट जो टोटल है वो कितना हमारे पास है आर इस पूरे कारीक्यूलेंट कैसे निकालेंगे इन दोनों का पहले parallel grouping करते हैं प्रड़ेक्ट अपरेशन 10 into r plus 3 upon 10 plus r plus 3 यह जो आएगा वो इसके साथ series में क्या करेंगे add करेंगे plus 3 equal to r यह हमारे पास है न शालो 10 plus 3 13 13 plus r यह आजाएगा 10 r bracket खोल दिया 10 3 जा 30 plus अब यह multiply होगा 10 plus 3 तो 13 जा 30 जा 30 जा 30 जा 39 plus 3 r बड़ा खतरनाक सा आगया भाई है न अब इसी को हमें solve करना है चलो भाई r की value solve करना इसको मिटा देते है question आपने note कर लिया होगा attempt भी लिया होगा मिला रहे होगे आप लोग ठीक है चलो अब हम लोग इसमे 10 r और 3 r कितना हो जागा 13 r 13 r plus 30 plus 39 that is called 69 is equal to यह दर आएगा 13 r plus r square सही है भाई को attention तो नहीं है चलो 13 r से 13 r cancel out r square is equal to 69 तो r is equal to कितना होगा under root 69 ohm तो इसका answer क्या होगा root 69 ohm that is answer c below clear हुआ आसान था question आसान था बहुत easy था चलो खेर but आपने बनायोगा I hope so और अगर नहीं बनायोगा तो देख लीजे okay thank you